डाउट्रेंट पे किजिए अपने सारे गवर्मेट एक्जामसी त्यारी, सीखे नियू टिप्सें ट्रिक्स और सफाय करें अपने सारे मैच्ज डाउट्स का, डाउट्लोड कीज़े डाउट्रेंट आप भी या फिर वाट्साप कीज़े अपने डाउट्स आठ चार्सो चार जालना है, तो देखिए यहाँ पर मुझे यह समी करण जदिया हुए, देखिए इसको सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसको लिख लेता हूँ, तो यह आ जाएगा, रूट 10 प्लस रूट 25 प्लस रूट 114 प्लस रूट 225 ठीक है, और इसको डिवाइड कि जा रहा है, आठ का घनमोल से, यानि कि क्यूब रूट 8 ठीक है, और इसकी वैल्यू पोंच रहे हैं, तो देखिए कभी भी अगर आपको इस तरीके का प्रशना आए, तो आप अंतिम वैल्यू से शुरू करिए, तो देखिए 225 का अगर मैं रूट निकालू, यानि 225 का अ दे रखा है, आठ का घनमोल, तो देखिए, अगर मुझे आठ का घनमोल चाहिए है, तो मुझे पता है, यह किसका घनमोल का होता है, दो होता है, क्योंकि दो की घाद अगर मैं तीन करता हूँ, तो यह 8 होता है, ठीक है, देखिए, यहां से यह वैल्यूस क्या जाएंगी, अब मेरा समी करण क्या बन जाएगा, रूट 10 प्लस रूट 25 प्लस रूट 108 प्लस रूट 154 प्लस 225 का रूट मैंने लिया, यनि कि वर्गमूल किया, तो ये कितना आ गया, 15 आ गया, तो देखो, ये 114 प्लस 15 क्या हो गया, 154 प्लस 15 हो गया, 179, 179, तो यहां से बताईए, मुझे 179 का वर्गमूल अगर देखों, तो ये कितने क्या होता है, 13 होता है, ठीक है, तो 179 का वर्गमूल होता है, 13, तो यहां से मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, देखे, ये वैल्यू मेरी क्या आ जाएगी, रूट 10 प्लस रूट 25 प्लस रूट 108 प्लस यहां पर ये इसका क्या आ गया, इसकी वैल्यू क्या आ गई, 154 प्लस 15 हो गया, 179, और 179 का वर्गमूल क्या होता है, 13, तो 108 प्लस 13 हो गया, अब ये 108 प्लस 13 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 121 लिख सकता हूँ 121 का वर्गमूल अगर मैं निकालूँगा तो 121 का वर्गमूल होता है 11 ठीक है 121 का वर्गमूल क्या होता है 11 तो यहां से मैं इसको लिखूंगा देखिए अब मेरा यह समीकरन क्या बन गया root अभी मैं हर वाली संख्या से भाग नहीं दे रहा हूँ मैं केवल अंस को लिख रहा हूँ ठीक है यह मेरा अंस वाला पार्ट है फिर जो वैल्यू आएगी उसको मैं हर से भाग दे दूँगा तो देखिए यहां से यह क्या जाएगा 10 प्लस root 25 प्लस यहां पे 16 यानि 36 चतिस का वर्गमूल हो गया 6 तो यहां पे आ गया root 16 और root 16 बराबर क्या होगा 4 होगा यानि कि 16 का वर्गमूल 4 आ गया तो देखिए अंस में मुझे क्या आ गया अंच मेरा 4 आ गया और मुझे हर की value क्या थी हर की value मुझे दे रखे थी देखिए आठ का गनमूल ठीक है आठ का गनमूल हो गया था 2 तो देखिए हर कितना हो गया 2 तो मैं यहां पे मेरा यह समी करण क्या हो जाएगा 4 बटे 2 मैं करूंगा अंस बटे हर तो यहां से 4 बटे 2 यहनि कि यह value इतनी आ गई 2 तो मेरा answer हो गया 2 तो यहां पे मैं कहा सकता हूँ कि option number D मेरा यहां पे सही उत्तर थैंक यू डाउट्रेंट पे कीजिए अपने सारे government exams की त्यारी सीखे न्यू टिप्स और ट्रिक्स और सफाया करे अपने सारे match doubts का डाउंलोड कीजिए डाउट्रेंट आप अभी और फिर what's up कीजिए अपने doubts आठ चार्सो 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 पर